Ardra nakshatra 2024 में कब है? सूर्य के आर्द्रा नक्षत्र में आने पर खीर पूरी कब बनाई जाएगी? Hello everyone, welcome back to my channel kunjofficial, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। सूर्य किसी भी राशि में एक महीने तक रहता है। इस तरह दो राशियां बदलने पर मौसम भी बदल जाता है। सूर्य जब वृष और मिथुन राशि में रहता है तो गर्मियों का मौसम होता है, लेकिन सूर्य जब आर्द्रा नक्षत्र में आता है तो वे कर्क राशि के नज़दीक। सूर्य के आर्द्रा नक्षत्र में आने पर खीर पूरी और कई तरह के पकवान बनाकर उगते हुए सूर्य को अर्घ देकर पूजा और स्वागत करते हैं। मान्यता है कि इस परंपरा से बीमारियां दूर होती हैं और उम्र भी बढ़ती है। आर्द्रा नक्षत्र पर राहु का विशेष प्रभाव रहता है जो कि मिथुन राशि में आता है। जब सूर्य सूर्य इस नक्षत्र में होता है तब पृथ्वी रजस्वला होती है। ये नक्षत्र उत्तर दिशा का स्वामी है। इसे खेती के कामों। आर्द्रा नक्षत्र में खीर दलपूरी खाने की परंपरा है। आकाश मंडल में आर्द्रा छठा नक्षत्र है। आर्द्रा का अर्थ होता है नमी। सूर्य के आर्द्र में प्रवेश करने से मानसून का आगमन हो जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार आर्द्रा नक्षत्र के देवी देवताओं का पूजन और दर्शन का विशेष महत्व है। आर्द्रा नक्षत्र के स्वामी देवता रुद्र हैं और रुद्र भगवान शिव का एक रूप है जो अपने विनाशकारी लेकिन पूर्णयोजी शक्ति के लिए जाने जाते हैं। जेठ महीने में जब सूरज आंखें तरेर रहा हो, लोग बाग परेशान हो, ऐसे में आर्द्रा नक्षत्र का प्रवेश कई उम्मीदें जगाता है। आर्द्र से बना आर्द्रा नक्षत्र बहुत कुछ अपने साथ लेकर आता है। Bihar में मानसून आने का समय होता है। बरखा रानी की आहट गर्मी की तपिश को कम करती है और किसान फसल का पूर्वानुमान कर लेते हैं। ये मौसम Bihar के खास जायके का भी होता है। इस नक्षत्र में Bihar के घर घर में बहुत कुछ खास बनता है। आर्द्रा को कृषक कार्य करने वाले लोगों का सहयोग माना जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सत्ताईस नक्षत्रों में आर्द्रा छठा नक्षत्र है, जिसे जीवनदायिनी भी कहा जाता है। वैसे आर्द्रा नक्षत्र में खीर, आम सहित मिष्ठान भोजन करने की परंपरा है। यदि आप बिहारी हैं तो आर्द्रा आते ही आपको जरूर याद आता है दाल पूरी, खीर और आम। हर घर में इस नक्षत्र में दाल की पूरी बनती है।
दाल पूरी के साथ खीर भी बनता है और साथ में होता है रसीले आम। Bihar का मालदह और जर्दालू आम इस टेस्ट को खाटी बिहारी बना देता है। इसके साथ आलू की रसेदार सब्जी जायके को बेहद खास बना देती है। Bihar में Ardra Nakshatra के दौरान इस जायके को बनाने और खाने की परंपरा सैकड़ों साल से अनवरत जारी है। ये हमारी उत्सव धार्मिकता को भी बयां करता है। ऐसी मान्यता है कि Ardra Nakshatra में प्रवेश करते ही दो दिनों तक किसान मिट्टी की खुदाई व जुताई नहीं करते हैं। Ardra का शाब्दिक अर्थ गीला अर्थात नमी होती है। सूर्य के Ardra में प्रवेश करते ही मानसून का आगमन हो जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार Ardra Nakshatra में देवी देवताओं का पूजन और दर्शन का विशेष महत्व है। इस समय हिंदू धर्मावलंबियों को मांसाहारी भोजन नहीं करना चाहिए। वैदिक ज्योतिष अनुसार भगवान शंकर का रुद्र रूप इस नक्षत्र का मालिक होते हैं, जहां भक्तों का कल्याण करते हैं। इस तरह का Ardra Nakshatra जहां एक ओर वर्षा लेकर आता है, यही आध्यात्मिक दृष्टि है। इस नक्षत्र के दौरान बारिश का आगमन हो जाता है। Bihar की संस्कृति में बारिश बेहद महत्व रखती है। बारिश के आगमन से न केवल Bihar की उर्वरक भूमि पर बेहतरीन कृषि कार्य की संभावना बलवती होती है, बल्कि बारिश को लगातार बनाए रखने के लिए भी घरों में दाल पूरी, खीर और आम बनाया जाता है। इंद्रदेव को भोग लगाने के बाद इसे घरों में सब परिवार खाया जाता है। उनसे कामना की जाती है कि बरसात यूं ही हमारे यहाँ होते रहे ताकि बेहतर कृषि की पूंजी से समाज रोशन होता रहे। यह मुख्य राहु ग्रह का नक्षत्र है जो मिथुन राशि में आता है। Ardra Nakshatra के प्रबल प्रभाव में आने वाले जातक जिज्ञासु प्रवृत्ति के होते हैं। इसके चारों चरणों पर मिथुन का स्पष्ट प्रभाव रहता है। सूर्य जब Ardra Nakshatra पर होता है तब पृथ्वी रजस्वला होती है और इसी पुनीत काल में कामाख्या तीर्थ में अम्बुवाची पर्व का आयोजन किया जाता है। ये नक्षत्र उत्तर दिशा की स्वामी है। Ardra के प्रथम चरण में चौथे चरण का स्वामी गुरु तो द्वितीय व तृतीय चरणों का स्वामी शनि है। आमतौर पर जून माह के तृतीय सप्ताह में Ardra Nakshatra का उदय होता है। हिंदू धर्म में इस नक्षत्र की काफ़ी महत्व है। लोगों का ज़्यादातर समय पूजा पाठ पर होता है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये Ardra Nakshatra वीडियो, प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.